विद्यार्जी मित्रो, मैं आप सभी का बहुत आबार गर्ट करता हूँ, आप यहाँ हैं और मुझे आप से एक भारत देश में एक बहुत अभीर विश है जो आज में उसके उसके बात करने का समय नहीं रहा है। भारत को आपकी बहुत जरूरत है, आपको भारत की जरूरत है जा ऐसा आज के संभाव का दिशह है। भारत को आपकी जरूरत है यह बात मैं आपसे कौमों उसके बहुते एक छोटी सी जानकार या आपसे मुश्यर करना चाहता हूँ कि हमारे बारत देश्की सरकार के जो Finance Minister है और हमारे देश्की सरकार के जो Human Resource Development Minister है Mr. Arjun Singh and P. Chilafra दोदों को आज पिछले Budget Session में एक Question किया गया था Budget Session अब था 2007 परवरे और गो Question मैंने एक Member of Parliament को लिख कर दिया था मैंने उसे प्रश्ण किया था कि एक वर्ष में भारत देश के प्रति वर्ष जितने भी त्यार थी अमेरिका और उर्व चले जाते हैं उसके कारण भारत देश को ब्रेट ब्रेट के रूप में जो लाउस होता है वो कितना है तो बारत के Finance Minister ने पार्लिमेंट में उसका उतर जिया कि रफ्ली 25 बिलियांड दॉलर्स अलवार एक वर्ष में भारत देश के विद्यार्थियों का विदेश चले जाने से 25 बिलियांड दॉलर्स का लॉस होता है वारत को आने होती है 25 बिलियांड दॉलर्स का जो फिगर है अगर उसको समझना हो तो करनाटक राजिका बंद वर्ष बज़ाता है 25 बिलियांड दॉलर्स के आसपास है इतने उपाई म crochet का राजिता इक क्छके फिर्च के खर्च निकलता है उतने उपाई का लॉस भारत देश को हानी होजादा है यह हानी होदी है वह पृसे के उपमे होदी एंटेशिली होदी है वो किस तरह से होदी है वह अऐसे कि भारत के जो इंजिनियर्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, जो मेनेजर्स हैं, यहां से जो पढ़ा ही करते हैं, हाईर इस्टडीज के लिए जाते हैं, और प्रिमियर इंस्ट्यूशन्स में पढ़ते हैं, तो भारत के लोगों के टैक्स का लाकों करून रूपर हैं, उनके उपर के रूप में जो तर्च करते हैं, वो हमारे पूरे खर्चे का पहुत थोड़ा सा इस्सावत है। कारण क्या है? भारत देश में जो हायर स्टडीज हैं, उसको सबसे ज्यादा सबसे लिए। दुनिया के किसी भी देश में हायर स्टडीज को इतना सबसे लिए हैं, जितना भारत देश में। गवर्मन्ट अप इंडिया के 2006-2007 के बजट में हायर स्टडीज के सबसे लिए। के रूप में हदिनेट सावित कोर्टि रूपर खर्च हुआ। 18,000 करोर्स। और यह जो खर्चा है वो भारत के नागरिकों ने टैक्स के रूप में सरकार को पे दिया है। आप जाते हैं कि भारत की सरकार भारती नागरिकों से टैक्स के रूप में एयर लिए लख्ष लख्ष कोटी रूपरे लेती हैं, कलेक्ट कर्टी है। उसमें से हगरेंगी पे साफिर कोटी रुपए हायर स्टेडीज के सबसीडीज में जाता है और सबसीडीज में गया हुआ ये पैसा उन सभी भी द्यारतियों के उपर खर्च हुआ जो भारत छोड़कर चले गए तो रिटर्ण्स के रूप में वापस आए कि कोई गार्टी नहीं है आप बुलेंगे क्यों गार्टी नहीं है वो इसलिए नहीं है कि जो भारत छोड़कर चले गए वो वापस आएंगे इसकी कोई गार्टी नहीं है वो विनेश में नहीं रहते हुए यूरोक और अमेरिका में काम करते हुए अपने रेमिटेंस भारत को देज़ेंगे इसकी भी कोई गालें देगे वो अपने इंट्रेस्ट को ध्यान के रखकर रेमिटेंस भारत में देज़ते हैं इंटरेस्ट क्या यदि American economy में rate of interest जादा हो गया तो वो involvement नहीं भीसते थे वो बहीं कर इंवेस्ट कर देते और bank मरते हैं यदि American economy में rate of interest कम हो गया तो फिर वो सोचते हैं कि से उठी चम भारत में भीस दिया जाएं लेकिन जैसे ही rate of interest हाई होता है वो भारत से सभी कुछ निकाल के वापस अमिठ कर दे जाए है। हमारे भारत देश से पढ़ाई पूरा करके विदेश में जाकर जॉब करने वाले जो गल्फ रीजन में भारती हैं वो थोड़े से रेविटेंसिस भारत को बेश दे गल्फ में हैं। वहरी, कुवह, गुवार, सयुतर, अमिराद, UAE आधी आधी देशों में मुबत दिलक्ष भारतिय नागरेट हैं। और इस मैंसे 90% मुबत दिलक्ष में 90% जो भारतिय नागरेट हैं वो कार्विट हैं। कार्विट हैं। वो इंजिनिर्स नहीं हैं। डॉक्टर्स नहीं हैं। शार्टर्स नहीं हैं। मैं हाथ से काउंट करते हैं कोई कन्स्रक्षेशं में है तो कोई दूसरी आटो भी इंडेस्टिंटिक है अर्थाफ वह हायर इंस्टूशन के प्रॉडक्ट नहीं वो किसी IIT से pass out नहीं हुए है All India Institute of Medical Sciences से pass out नहीं हुए है R.A.M. से pass out नहीं हुए है तो जो कारविक लेवल में हैं लिवरल क्लेवल में हैं वो अपने total remittances भारत को भेजते हैं हमको यह समझने में बहुत तक्रीफ होती है कि जो higher institution से pass out होकर भारत से बाहर जाते हैं वो remittances नहीं हैं लेकिन जो साधरन कारविक हैं जो भारत से pass out होके तिक्तर मिलेट किसी ने पास किया है टेरिक standard किसी ने पास किया है और गल्फ प्रिजन में काम कर रहे हैं लास 15, 20, 25 यह से वो अपने कुल जो उनकी income है उसका जादा से जादा पैसा भारत देश को भीज़ते हैं Government of India के statistics है कि गल्फ प्रिजन में रहने वाले जो भारती नागेट हैं जो कारविक के रूप में काम करते हैं उनका year 4 to 5 billion dollar भारत में आता है लेकिन higher institutions से पास आउटों कर निकलने वालों का बल्ट मिलियर दॉलर भी नहीं आता हम ऐसी कल्पना करते हैं कि जिनकी studies बहुत उचे इस institutions में हुई है जिनको बहुत high institutions में पढ़ने का मुखा मिला है Premier institutions में जिन्होंने अपना अभ्यास किया है उनका जो नेतिकता होगा जो उनका प्रेलिटी होगा देशवक्ती होगा वो जास्ती उचा होगा लेकिन वास्तप में उल्टा है जो लोग सिंपुर 10 पर 12 पास करके गल्प में चले गए हैं उनका भारती अधार देशवक्ती राष्ट्रवक्ती बहुत सुझे मैं आपको इन छोटा सा उजारन देखा। भारत में कार्डी वार वार था। कार्डी वार के टाइंड में गल्फ रीजर में रहने वाले भारत वासियों ने विदिन 7 देज 480 करोड रूपी भारत को बेज देखा। 480 करोड विदिन 7 देज। और अमेरिका में रहने वाले यूरोक में रहने वाले भारत वासियों ने 3 months में 70 करोड बेजं़ nepॉables वो भी रों रोंके ile ऐसा झौब हमारी पास कुछ नहीं है और भराक मěं है है कानगाली में एक पाक बहु के 3 months में 70 करोड साया अमेरिका यूरूम में रहनी वाले बाहरत वासीयों से और गलफ में रहनी वालों ने 7 days में 430 करोड से बैक्श ऑई अृर्था यह जो गलफ में रहनी वाले सांधर बहरतिय हाट रिख है यह जादा देश वोगत है वहाँ रहते हैं बहुत महनक करते हैं वैसे कभा कर रहे बहुत कम खर्चे में अपना जीवंच चलाते हैं और जानाशी जाना वो भारत को बैसते हैं और आप जानते हैं कि उन लोगों की गज़त से भारत देश में केरल स्वेशक collect की पूरी एकोनमी चलते हुआ हमारा भारत का ये राज ये है केरल, जिसकी एकॉनमी का, अगर केरल का जीवी किनो कैल्कॉलेक्ट करें, वैसे जीवी भी कैल्कॉलेशन नेशन का होता है, देश का होता है, लेकिन एक बार मैंने केरल का कैल्कॉलेशन किया, ये समझने के लिए कि जो मर्यारी लोग गल्व मे रहते हैं उनका contribution किया है केरल को चलाने हैं तो आप तो सुखर आश्यर होगा कि government of केरल का जो total tax collection है लगखक उतना ही पैसा गल्ब में रहने वाले मर्याली लोगों का एविजन से अपॉर है नाइटीन नाइटीन नाइटी नाइटी वन में एक में सिंबल कैलकुलेशन किया था और उसी कैलकुलेशन को 2005 और 2006 में रिपीट किया था और वो कैलकुलेशन यही था वोकार केरल को जो contribution है ये यही जो गल्फ में रहते हैं वो बजट के बराबर मन है उनके जो tax collection है गवर्मेंट के उसके बराबर 2006 और 2007 में भी सेव है statistics साथ से percentage wise statistics सेव है और quantity में वो बढ़ गया है last year केरल गवर्मेंट जो total tax collect किया था 22,000 करोर था लगवग इतना ही पैसा दल्ट से आया था तो केरल गवर्मेंट और केरल इस्टेट की इकॉनमी बहुत बढ़े भर्माने पर उनसे चल दी है हमें गर्व है इन सभी भारत वासियों पर जिनकी education बहुत कम है जिनोंने देश का खर्चा बहुत कम किया है अपने उपर फिर्वी देश के लिए इतना साना को कर रहे है बहुत खराब conditions में वो गल्फ में रहते हैं फिर्वी वो देश में पैसा बेते हैं मैंने वो सभी गल्फ देशों का प्रवास किया हैं जहां पर भारत वासि रहते हैं ऐसे उन सभी को डॉर में ट्री दूर्वी में रहना पड़ता है और डॉर में ट्री दूर्री अतनी खराब इस cities में हैं अबु दमी में या न्यदू भुकर नग या बरदूभी या जया या वह एकन के अमन बहुत कि खराफ सत्राल में च 가자 10 by 10 का एक रूम होता, 100 sqf, उसमेर minimum 8 या 10 नागरिक रहते हैं, 8 to 10, minimum, और जैसे railway 3 टायर का slipper class होता है, ऐसे उनके बैंड होते हैं, फस्ट आयर, सेकेंड, थार्ड, फोर्ड, फिर्ड, शिस्ट, ऐसे उनके बैंड ही रहते हैं, अलमारी भी नहीं है, उनके का प्रॉप्रोंट से, और उनको अगर कभी बीमारी आजाती है, डिसीज हो जाती है, तो बीकली वंडे ही है उनके, उस पावर प्रोजेक्ट का नाम दाभोल, दाभोल एक छोटा सा गाउं है, रतना के लिजिले में महाराश्टों, समुद्र के किना है, तो एंट्रों कमपनी को महाराश्ट गवर्मेंट में कॉन्ट्रेक्ट दिया, कि आप ये दाभोल पावर कमपनी को सेटप करिए और एलेक्रिक्सिटी जिनरेट करके महा साल के बैलन शीट में कहीं भी ऐसा कुछ नहीं था, कि उन्होंने वन्दू मेगावाट, वन्दू मेगावाट तो दूर का बात है, वन्दू यूनिट, एक यूनिट इलेक्रिक्सिटी प्रोड्यूस किया है, एंड्रों का एक आफिसर था, जो मुंबरी में रहता था, मैं मैंने एक बार उसको बैठीच लिया, और उसको मैंने प्रश्ण किया, आप में तो वन्दू यूनिट भी इलेक्रिक्सिटी कभी बनाया नहीं है, आप ये दावोर पार प्लांट कैसे चलेंगे, तो उसने मुझे बताया कि हमने तो इलेक्रिक्सिटी नहीं बनाया, लेकिन अमेरिका में जिसने एलेक्रिक्सिटी बनाया है, वो कम्पनी को हम लाएंगे, और उसको अपना सब कॉंट्रेक्टर बनेंगे, तो बैठीच हम कमाईगे तो ये प्रजेक्ट उन्हों ने भारत में ले लिया, हम लोगों को इसमें फोड़ा सा गड़ बनाया, कि कुछ इसमें रगण है, तो हमने हाइपोर्ट में PIL पाई दिया, मुंबई हाइपोर्ट में, हाइपोर्ट ने हमारी PIL को सुविकार करने के बाद एक inquiry commission बनाया, कि हैंटरोल का total inquiry करोड़ दिया, इनको कित कंडिशन्स में ये प्रोजेक्ट बिलाएं, तो जब inquiry commission का report आया कोर्ट में, तो पता चला कि एंडरोल कंपोनी ने thousands of करोड़ दिया है, लंज दिया है, भूस दिया, इंडियन पॉलिटिशेट को, कोर्ट के सामने जब ये documents आगड़े और कोर्ट convince हो गया, तो कोर्ट ने एंडरोल का agreement चैंसल कर दिया, High vote of महराश ने agreement चैंसल किया, जैसे ही agreement चैंसल हुआ, तो एंडरोल एकदम पागल हो गया, बॉख लाएं, next day उन्होंने press conference बुलाया, और उन्होंने ये बताना शुरू किया, कि हमने किस politician को कितना पैसा दिया, महराश ने आप जानते हैं, दो-तिन बेजर political parties है, हैंडरोल पे का, हमने सभी को दिया, किसी को ज़्यादा, किसी को कम, जब question उनको पूछा गया, press reporters की तरफ से, कि आपने ये पार्टी को ज़्यादा, इसको कम क्यों दिया, तो नटका हमको लगता था, कि ये नहीं का चांस है, पावर में आने का, इसलिए इनको जास्ति दिया, और जिनका चांस नहीं है, उनको कम दिया, लास्ट में क्या हुआ, कि वो लोग Supreme Court गे, और हम लोग भी Supreme Court गे, Supreme Court ने भी वो agreement करे से किया, Supreme Court का भी कहना था, कि ये इल्डीकल है, इसमें गोटा नप वाए, जब इस Supreme Court में वो केस हारे, तो उन्होंने बहुत बहुत sensitive debilation किया, उन्होंने बताया, कि बारत देश में आने के लिए, गवर्मेंट अमेहिका को भी घूस दिया, अमेरिकान गवर्मेंट को रिश्वत दिया, लंच दिया, भूस दिया, और आप जान दे हैं कि जिस समय ये एन्डरों भारत में आया था, अमेरिका में प्रेसिदेंट का बिल क्लिंटन, तो एडॉन ने कहा कि Bill Clinton को second term जो हुआ थान आपको जा रोचने उसको टूर्टर्म तो second term प्रेसिडेक हुआ वो टाइम एडॉन अर्वणब कंपनी ने 100 TiPistor'd बिल्डियोड टॉलर्ड स्का न आपको भारत स्पीर्दोंviv था इस में तो हमँआरा प्रॉजेक्ट कैंसल नहीं होता और हम भारत में रहते तो इदिन ट्विंटी इयर्स हम भारत देश से मिनिमम टू तू थो तू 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 बिदिय को सकता था तो उनका कैल्पूलेशन है तो एक इंट्रिस्टिंग बात बोल कर गए हम जब भारत में आते हैं तो लंच और विश्वत का पैसा इंवेस्टमेंट के साथ लाए हमारा जो इंवेस्टमेंट का पैसा होता है उसमें लंच और विश्वत का इंक्लूड करते हैं वह अंबर्टम तो अमेरिका में भी घूस खोनी है रिश्वत खोनी है पृष्टम चाह रहे हैं बस इतना ही इंटी मैंने आप से का कि बारत में 2-3 billion dollar में political parties को आप खरीदी कर सकते हैं अमेरिका में 100 billion dollar लगता है, खरीदी वहां भी होता है बाद में क्या हुआ, जब उनका ये बात आया ना, तो हम लोगों ने एक अच्छा सा काम किया कि उनका जो statement था, वो record किया, cassette में, video cassette में, audio cassette में और अमेरिका में रहने वाले जो भारत रासी हैं, उनसे कहा कि किसी एक MP को इसम दे दो, American Parliament को लेकिन ऐसे MP को देना जो Enron के against है, अर्थात Bill Clinton के against है, अर्थात Republican Party का है Bill Clinton मने Democratic Party, Democratic Party मने Enron Party, अमेरिका में ऐसा बोलते है, Enron Party तो Republican 2-3 MP को वो दे जा, उन्होंने Parliament में हंगामा किया, वो हंगामे पे inquiry हुआ, inquiry में सब कुछ खोड़ी गया, अंतर परिशानी क्या हुई कि Enron को दन्ग लगाया गया, हाँ, दन्ग देना पड़ा, और वो दन्ग देने के चक्कल में वो कंपनी, बेंकरफ्ट हो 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 और आज वो दुनिया में खतब हो अभी एंड्रो नाम की कोई कंपवड़ी दुनिया में लिए अमेरिकन अमेरिका में भी तो है तो यह कहकर अपना बात समप कर देते हैं कि हाँ अमेरिका में करप्शन है लेकिन वो हमको अफेक्ट कहीं करता भारत में जो करप्शन है हमको वो अफेक्ट करता अमेरिका यह हो नहीं सकता करप्शन जहां भी है सुसाइटी को अफेक्ट करेगा है क्योंकि अमेरिकन सुसाइटी में करप्शन बहुत टॉप लेवल पर है तो उसका दुश्परिणाम यह है कि अमेरिकन सुसाइटी में इन कॉस्ट है वो दुनिया में सबसे ज्यादा है भारत में आप ये कल्पना कर सकते हैं कि आपकी जेब में 25 रूपीज है उनले 25 रूपीज है तो वंदो जिवस आपका खर्चा चल जाएगा ये भी हो सकता है कि आप थोड़े जुडिशियस चॉइस वाले हैं तो वह इंपद अई रूपई में आपका बंदो भी खर्चा भी चल सकता है अब बुलेगे खैसे चल जाएगा अगर मैसूर में हैं परणाटक में कहीं भी है तो बहुत सारा मठ है जहां प्रसादम की रूप में बोजन की विवस्ता है आप डेली, बॉर्णी एवनिंग मठ में जा सकते हैं बंदर प्रणाम कर सकते हैं प्रसादम को विली जाएगा और सप्पोज आप अगर करनाटक में नहीं है नौर्थ इंडिया में है तो नौर्थ इंडिया में बहुत सारे गृष्वारे है जहां प्रसादम 24 आवर्स पे जाएगा लेकिन अमेरिका में अगर आप ऐसा क्यारिकुलेशन करें highly impossible and next to impossible अगर आपके बास इत्पत ही डॉलर है तो इसमें कुछ गारेंटी नहीं है कि आप बढ़ दे अपना खरचा चला गया है शायद मुश्किल हो जाएगा क्योंकि अमेरिका में कहीं भी प्रसादम की व्यवस्था नहीं है अमेरिका में एक भी चल्च ऐसा नहीं है जहां प्रसादम की कोई व्यवस्था हो अमेरिका में एक भी इंसिट्यूशन ऐसा नहीं है जहां पर आपके लिए कोई बोजन देने बनागे आप अगर बिकारी के रूप में भीख पाने हैं उसकी भी दार्यटी में नहीं है कि आपको कुछ में जाएगा क्योंकि वहां बिकारी भी बहुत akspert हैं जिनको भीख भीख भाती है सबीको भीख नहीं बेल पाती है अंत में आप सोशल सेक्यूरिटी के लिए एक अप्लिकेशन पाई करें कि हमको सोशल सेक्यूरिटी चाहिए तब ही शायद आपकी जिन्रवी का कुछ हिस्सा चल पाएगा तो भारत और अमेरिका या यूरोप के देशों के साथ जब हम कंदर ही सर्व करते हैं तो उनके सुसाईडी का और पॉलिटिकल एकॉनोमी का इस तरह का स्क्रप्चर है लेकिन मुझे बहुत तक्लिफ होती है जब भारत वासी है जो अमेरिका और यूरोप में चले जाते हैं और इस तरह के लॉजिक देना शुरू करते हैं तर्ट देना शुरू करते हैं भारत में पॉलिटिकल करॉप्चन है और यहां पर इसा है वैसा करॉप्चन तो दुनिया के हरेट देमोक्रेसी में है और आपको ये शायद मालूम है या नहीं देमोक्रेसी को दुनिया में चलाने वाले सभी देश ये मानते हैं और वो मानते हैं कि यह basic principle है कि without the help of the corruption democracy कहानी में रण यह जो democracy है जिसको हम parliamentary democracy कहते हैं यह corruption का बदद से ही चलता है अगर corruption नहीं होगा democracy चल नहीं सकता ऐसा बोचते हैं दुनिया में कि यह अगर parliamentary democracy को एक machine माने तो corruption उसका oil तो machine चलाने के लिए oil चाहिए तो corruption भी चाहिए हाँ वो कई philosophers ऐसा बोलते हैं कि अगर आप parliamentary democracy को change कर दे कोई दूसरे तरह का democracy आ जाए तो शायद आप corruption less society बना सकते हैं या corruption less government चला सकते हैं parliamentary democracy में corruption नहीं हो यह कभी भी हो नहीं सकता अमेरिका हो या भारत हो मलेशिया हो या इंडोनेशिया हो France हो या जर्मनी हो Sweden हो या Switzerland हो अभी France में election चल रहा है और आप जानते हैं election में दो candidate हैं एक lady है और agent है दोनों पिछले राश्रुपदियों की poll poll रहे हैं किसने कितना correction किया किसने कितना भूस खाया कितने कितना भूस खाया France में एक व्यर्टी है candidate है जो प्रेसिडेंट का जो मारियलेपे उसका नाम है जो मारियलेपे वो right wing activist की माना जाता है right wing आप समस्के है left wing right तो right wing activist के नाम पर वो क्या कर रहा है कि last 15 years में candidate में जितने प्रेसिडेंट हुए सबका भायो डेटा उसने कितना कितना correction किसमें किया किसमें कितना भूस खाया किसके उपर क्या charges थे किसके उपर का case हुआ किसको कितनी सजा हुई वो सब उसने लोगों के बीच में डाल दे और वो इन दोनों जो बुड़ी प्रेसिडेंट हैं तो कहिए ने उनका भी उसने पूल पूलना शुरू कर दे जो पर यह लब है वो यह कहता है कि दुनिया में जहां भी parliamentary democracy है corruption उसका दूसरा हिस्सा है एक head है तो दूसरा tail एक tail है तो दूसरा head है तो corruption free तो कोई भी दुनिया के society है नहीं इस समय parliamentary democracy में हाँ कोई दूसरा form के आओ governance का तो शायद वहाँ हो सकता है इसलिए ये बात करना कि भारत में political corruption है वो मुझे लगता है कोई logic सठीक नहीं है फिर बात क्या है जो भारत से बाहर जाते हैं कई बार मैंने देखा है वो कल्पना करते हैं बोलते हैं कि हम थोड़े दिन में वापस आएंगे फिर क्यों नहीं आते हैं क्यों महीं सेक्टिन हो जाते हैं उसका जब मैं study करता हूँ तो उसमें चार परच बाते समझ में आती हैं परहली बात क्योंकि जो समझ में आती है वो हमेशा calculation करते हैं वन डॉलर नलवत तई रोपड़ वन डॉलर नलवत तई रोपड़ तो उन्होंने वन डॉलर कमाया तो भारत में नलवत तई रोपड़ तो वो यह कहते हैं कि डॉलर और रुपी का जो exchange rate है यह उनको मजबूर करता है वहाँ settle हो जाने के लिए दूसरी एक और serious बात है वो serious बात उनकी यह है कि अमेरिकल economy में और European economy में आपको अगर settle होना है तो permanent job मिलने तक आपका लक्ष लक्ष रुपए खर्च हो चुका होता है permanent job मिलने तक लक्ष लक्ष रुपए आपका खर्चा हो चुका होता है हंत लक्ष, हाज़, लक्षिपद, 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 अईद लक्ष कई लोगों का मेरा एक दोस्त है जो अभी settle हुआ है उसको दस सान लगा, पर्मनेंट जॉब अभी मिला है उसको और वो बोलता है कि इपत अई लक्ष मुपर उसका तरच हो गया है तो यह जॉब मिलने में और सेटिल होने में जो खर्चा होता है ये खर्चा किसी ना किसी लोन के रूप में वो इधर उधर से जमा करते है और उस लोन को रिपे करना है उनको ये उनकी दूसरी बड़ी मजबूरी होती है इसलिए वो बाहर से वाफस नहीं आता है और एक तीसरी बड़ी मजबूरी है तीसरी बड़ी मजबूरी है वोई है कि वहाँ काम जब आप करते हैं तो मशीन की तरह से काम करते करते हैं शरीक का आदत वैसा है जैसे आप अमेरिका में अगर काम करना है कल पना करिए तो यहाँ तो आपको लगता है जो स्वर्ग है, ऐसा कुछ स्वर्ग नहीं है, जब जाके देखें के तो पता चलेगा, फ्रॉं 7 a.m. टू 7 p.m. ट्रेल वाबर से डेक काम करना पड़ता है, मिनीमा में, अगर डबल शिफ्ट में काम करेंगे, तो यह बढ़ जाएगा, यह सिमिनल शिफ्ट की बात हो लिए, 7 a.m. टू 7 p.m. काम करना पड़ता है, आपको फैट्री में 7 a.m. हाजिर होना है, दो बिनेट भी लेट हुआ है, यह तीम बिनेट भी लेट हुआ है, तो आपको नोटिस में जाएगा, और जहां आप रहते हैं, आपका घर और फैक्ट्री दोनों के पीच का डिस्टेंस 200 माइल हो सकता है, कभी-कभी 300 माइल भी होता है, कभी-कभी 400 माइल भी होता है, अब आप ज़रा सोचिए कि 200 माइल आपको ट्रेबल करेंगा, सेवन एयर्ट से पहले फैक्ट्री को होचना है, तो आपको आपका घर मिनीमम फाइब तो छोड़ देना पड़ेगा, सुबर पार ज़े घर छोड़ देना पड़ेगा, और आप जानते हैं, अमेरिका में 365 डेज में 200 डेज ऐसे होते हैं, जब इस सन लाइट नहीं होता है, सुरी का प्रकाश नहीं होता है, मिनीमम 200 डेज, ठंडी जब होती है, सर्दी जब होती है, तो टेंपरेचर माइनस 30 डिगरी सेंटिमेट तक होता है, अभी 2007 डेज़वर का तेंपरेचर माइनस 35 डिगरी हुआ, और 15 डेज तक कंटिन्यू रहा, वो 15 डेज में जो रोड थे ना, उन पे मिनीमम 10 फिट्स बर्फ जमा हुआ था, आइस, 10 फिट्स, तो वहाँ क्या है, कि अगर आपको सर्दी के दिन हैं, नमबर, दिसम्बर, जन्वरी, फर्वरी का टाइम है, और मॉर्गिं 5 अम आपको घर छोड़ना है, सनलाइट नहीं आएगा, और टेंपरेचर बिलो जीरो है, तब आप यहाँ कल्पुना करिए, यह फाइव एम में घर छोड़ने का क्या पतल है, और फाइव एम आप घर छोड़ कर जाएगे, तो फॉर एम आपको तो बैट छोड़ना ही पड़ेगा, और फॉर एम को बैट छोड़ रहे हैं, तो मिनिमम टैंक पियम को सोना ही पड़ेगा, यह ना, बो सकता है नाइन पियम को सोना पड़ेगा, और 9 p.m. को सुना पड़ेगा तो फैक्ट्री से घर 9 p.m. तक तो आ जाना ही पड़ेगा और घर आते ही जल्दी जल्दी कुछ खाके सीधे बैट पे जाना ही पड़ेगा तो कि 4 a.m. to 4 a.m. you have to wake up इसका मतलब यह है कि from 7 to evening 7 a.m. to 7 p.m. आपने फैक्ट्री में काम किया सीधे जल्दी जल्दी घर भागे घर आते ही जल्दी से जल्दी से कुछ खाया इमिलेट बैट पे चले गए क्योंकि 4 a.m. आपको उठना है फिर आपकी लाइफ 5 देस कैसी है क्योंकि वहाँ 5 देस भीक है तो पांच दिर करते हैं वह आपकी लाइफ है इतनी ज्यादा करते हैं फिर next Saturday Sunday अभी मिलेगा तो आपका जो फाइव डेस में अनिद्रा हुआ है तो आप उसका hangover head उसको पूरा करेंगे Saturday Sunday और वो Saturday Sunday में अनिद्रा भी पूरा करना है घर के लिए किचिन का जो material लाना है सोपू लाना है, vegetables लाना है, milk लाना है, सब कुछ लाना है laundry वाले के पास जाना है, insurance का bill पे करते जाना है, telephone का bill पे करते जाना है doctors को visit करना क्योंकि neatly visit ही आप कर सकते हैं चुट्टी तो नहीं है, तो doctors के पास भी जाईए laundry वाले के मैसूर में संभव है, मैसूर में मैं daily देखता हूँ, morning में एक vegetable vendor आता है वो अपना रिष्का, रिक्षा देके आता है और बोल कर, आवास देकर, चिला कर, आपका call बेज दबा कर देखे जासे अमेरिका में इसका imagination की नहीं हो सकता है कि कोई vegetable vendor आएगा, आपके प्रेंट में cold well दबाएगा और आपको कहेगा, please सोपु ले दो, fresh, एक्दम fresh, सीले आया है वो अमेरिका में highly possible, कोई नहीं आता है अभी याद महसूर में देखता हूँ, महसूर तो बहुत ज़्यादा advance हुआ है फिर भी इस महसूर में डेही में देखता हूँ, वो जो इस्तरी करने वादा ना आये है वो भी अपना रिक्षा लेके आता है, और कॉल में दवा के कहता है आपको कुछ भस रहे हैं, बटे हैं, इस्तरी करने का तो घर के सामने आके करते हैं, आपको देखे जाता है अगर आपको इस्तरी करना है, तो minimum 20 miles कार को चला के जाए लॉंडरी मैट को देखे आईए, और वो कहेगा, लेक्स फीक लेते जाना, अभी छोड़ दो इस्तरी, ये तो संबब है, ऐसा नहीं और फिर इस से भी जादा इस्तरी के मैसुर में, मैं जबी भी आगा हूँ, तो मेरा दोस्त है, सुधे दिया, उसके घर में ठैरता हूँ या दूसरे हमारे कारेकरता हूँ ने मैं देखता हूँ, मिल्क में है न, डेदी मॉर्णिक में साइकल पे, मिल्क लेके आएगा, कोई दूर ग्राउं से लेके आएगा, आकड़ा हाथ हो, एम में हाथ, डिफरेंट टैक में लेके आएगा, आपको देगा, और फिक चला जाएगा, अमेरिका में तो कोई कलपना न, आ न ही कर सकता है कि मिल्क में घर में आके इख देगा, वहाँ मिल्क लेने के लिए आपको सुपरमार्केक न जाना पड़ेगा, हो सकता है, 50 माइल्स का कार ड्राइब करना पड़े और एक साथ, बंतु वीक का मिल्क लाना पड़ेगा, डेधीदा नहीं सकते, तो वहां unbelievable केर्व बता है हो लागे घर मैं रख दीजिये ऺई मिल्क को पीना है इनकी फcciónसी नहीं अच्छा होगा प्रिकी फन्टि लिया पिल्लाइज Metro अब अब सकते हैं, आप सेयमें वी फोर आवर्स सब्सकर्ड़ करेंगे इसल dado henra पर और और बिल्क का पास्टूराइजेशन होने का मतलब लेखी है तेखनीकल तरुश में कि मुग मिल्क जब डिसिंग्टी क्रेप होका बडी में तो बी एंडीयल एंडीयल दोनों ज्यादा से ज्यादा प्रोडूस करेगा बी एंडीयल एंडीयल मानें हर टटैक तो जितना जास्टी पास्टूराइज मिलिख भी देधी आबेट है तो आप दितने अमेरिका में एवरेज सेकंड और थर्ड सिटीजन ओवर डेट हैं। अमेरिका में आप जाईए, प्रोड्स पे खड़े हो जाईए, तो हर दूसरा या थीसरा गारिक जो चल के आ रहा है, मिनीमम बंदुनूर नलवत किलो। मैंने एक बाद देखा था, ब्रुग्लिन एक छोटा सा टाउंट हैं, वहां में एक बाद वार्निक खोट किलीए गया, मैंने एक नाकरिक को देखा, मिनीमम बेट नूर नलवत किलो। 350 किलो। अभी वो कैसे चलता होगा, you can imagine। ऐसे अमेरिका में बहुत सीरियस प्राब्लम है, ओबर वेट, ओबिसिटी, अमेरिकन सुसाइटी का सबसे बड़ा प्राब्लम है, और आप जानते हैं कि ओबिसिटी एक ऐसा डिसीज है, जो मदर डिसीज है, जो आया बोडी में, तो मिनीमम 50 डिसीज को इंवाइट करता है आप भी आउट, डाइबेटी अभी जल्दी से आजाओ, अर्थराइटिस तुम भी आजाओ, ग्रॉंकाइटिस तुम भी आजाओ, ट्यूबर्प्रोसिस प्राइटीस प्राब्लम है, और वहाँ जो प्राब्लम है, उसमें एक सीरियस यही बात है, कि फ्रेश कुछ खा नह नहीं सकते हैं, ना सोपू, ना मिल, लॉंडरी मैन को जाना पड़ेगा, कोई आने वाला नहीं है, टेलीफोर बिल के लिए जाना पड़ेगा, कोई आने वाला नहीं है, अगर आपके घर में केबल कनेक्शन है, तो आपको पे करने जाना पड़ेगा, घर में आने वाला अगर आप प्लंबर को ढूंबने निकले अपने तरीके से तो शायद मूर दिंगडा नार दिंगडा आपको लग जाएगा प्लंबर नहीं मिलेगा तो आप किसी एजेंसी को हायर करेंगे वो एजेंसी प्लंबर को बेजेगा उसमें भी हज़ने गिवस लग सकता है यह उनका सुसाइटी का अपने तरह का प्रॉप्लम्स है तो हम जब यहां से अमेरिका जाते हैं और ऐसा सोचते हैं कि वहां तो कुछ बड़ा स्वर्ग है और सबसे ज़्यादा प्रेटिक सीग तब होता है जब मैंने अमेरिका में देखा कुछ ऐसे हिंदुस्तानी जो पत् जो पत्ती को को बेवी है या पफी-पत्ति को कोई बेवी है और वो बन तिंगड़ा होड़् है या 허ल है और तो चीट जा तो नहीं हैो और तायी ज़स mu above लोग है लाने के लिए भी प्रॉपलम है हाँ लाने के लिए बहुत सीरियस प्राइब आसानी से दीजा मिलेगा ने मिलेगा तुछ गारे और अभी तो इन्होंने इंविबेशन के लौज इतने स्ट्रिक्ट कर दिये कि आसानी से जानी सकते तो वो क्या दितने कि उसका छोटा बेवी है उसको कार दाना एठा जो फ्रेंट सीट होता है ट्राइवर सीट का नजदी को उससे बेवी को बैट से बाढ़े मौर्डिंग फाइब मौर्डिंग फाइबेवी के सोने का समय है क्योंकि मिने मं हदने इनके घंटे उसको स्लीप होना इतना तो स्लीप चाहिए लेकिन मॉर्णिंग पाइगें उस बेवी को मार मार के उठाते हैं कार के फ्रेंट सील्ट के बेट से उसको बानते हैं फिर क्रेश में ले जाके उसको छोड़ना पड़ता है क्रेश 200 मील्स की दूरी पे हो सकता है या 100 माइल्स के डिस्टेंस पे हो सकता है तो उसके हिसाब से आपको factory का adjustment करना पड़ता है पहले बेबी को crush में छोड़ना नन तर फिर आपके factory में जाना morning 7 a.m. to 7 p.m. बेबी ताई के पास नहीं है फिर शाम को 7 p.m. को again crush में जाना बेबी को साथ में लाना फिर आपके घर में तब तक बेबी सो चुका होता है तो बेबी थोड़े दिन के बाद जब समझने लगता है तो कहता है ताई पंदे भी बीट ली है क्योंकि Saturday Sunday ही उसको मालूंगा कि ताई पंदे है बागी Monday to Friday तो उसको मालूंगी नहीं है वो सुबह दीब में होता है जब उसको बेंड बाद के लेके जाते है शाम को वापस लादे तब भी वो नित्रा में होता है उसको Saturday Sunday मालूंगी होता है बियर्स लिए साइब करते है और मुझे बहुत तकलीफ होती थी जब वो बेबी जोर जोर से रोता है जोर जोर से रोता है तो रो भी नहीं सकता हूँ क्योंकि कोई बगल वाले ने सुना तो वो सूट फाइल कर दे रहा है कि आपका बेबी मुझे बिस्टर्ट करता है मेरा मेंटल पीस इसने खतम कर दिया इसलिए आपको मैं सूट फाइल करता हूँ मुझे 10,000 डॉलर्स दे दो अगया 15,000 डॉलर्स दे दो अगया तो वो कईबा क्या करते हैं ग्लास चड़ा देते हैं और म्यूसिक बहुत तेजी से बजाते हैं ताकि उसका क्राहिम जो है बाहर ना जा सके फिर जाके उसको यह सब कर देए और कभी-कभी तो घंती हो गई तो एक बार ऐसा हो गया है मेरा इक दोस्त है वो अमेरिकन जेही महंसम है अपना पत्री के साथ उसका प्रॉब्लम क्या हुआ कि वो भारत से अमेरिका गया तो उसको महिती नहीं खाते है आवेरिका इसे डिफ्रेंट सुसाइटी वो क्या किया उसका जो पत्री है वो और पत्री दोनों मिलकर एक बार शौपिंग के लिए जा दे तो किसी रोड से वो गुजर रही है एरिया लियॉर्क का था लोर मैंने तो किसी रोड से जाते हुए उन्होंने छोटे बेवी को दे तो उसने किट मारा फुटबॉल रोड पे आ गया इन्होंने गाडी होगा फुटबॉल उठाया वो बेवी को जाके दे लिया और घलती से उस बेवी को उठा लिया और उसका ताई ने देल लिया इन इडियोंट को चिलाता हुए नीचे आया और बेवी को छीन कर सीधे कुछ नहीं सुना मेरा दोस्त और उसका पत्ती उसका कुछ नहीं सुना वो सीधे जेल नहीं डाल दिया अभी उनको फॉर्टी येर्स का जेल हुआ है वो कुछ सुनता थी एमपेसी वालों को बेजा कन्विन्स करने के लिए वो किसी भी पार्ट नहीं है अगर आप में किसी दूसरे के बेबी को उठाया सब्सक्राइब उसे प्यार करने के लिए उठाया तो भी वो बोलेगा कि आप तो इसका अग्शन करना चाहते हैं अपरण का जो चार्ज आपके ऊपर लगा तो minimum imprisonment 14 years का है this is the reality of American society अभी बारत में क्या है बारत में जो सबसे बड़ा जो interesting बात है समझ लेका कि जो चिक मकड़ है वो नेवरर के घर में ही रहता है और मैंने maximum families में देखा है कि उनका तो छोटा बेका बेटी है उसको सबसे ज़्यादा प्रेव नेवरर करता है विदाओ तेटी भी कुछ भी उसको problem ने तो यहां बिल्कुल different है और वहां बिल्कुल different है वो अच्छा है और हमारा खराब है मैं अच्छा है उनका खराब है यह भी ने कहता लेकिन दोनों जगे difference है वो जाना चाहिए एंड लास्ट इसी रो में एक difference में और बताना चाहता हूँ मेरा एक और दोस्त है जो अमेरिका में एक company में है तैनेजर है जर्नल इलेक्रिक में है अभी थोड़े दिन पहले उसने मुझे email किया और उसने कहा कि राजी दिखे मेरा जो फ्लैट था उसमें आग लग गया फा कुछ प्रॉब्लम नहीं अमेरिका में अगर फायर हुआ है तो वो फायर में आजाएगा वो आपका सब काम करेगा नंदर पुलिस में आएगा F.I.R. लौज करेगा थर्ड फिल वो आएगा इंशुलेंस वाल आएगा आपको चेक दे लेगा फोर्थ गवर्साइट का कोई कोई और ओफिसर आएगा पूचेका आपको अर्भी कुल प्रॉब्लम तो नहीं आते हैं यूँके तो वो चला जाएगा तो मैंने का इसमें प्रॉब्लम क्या है तो उसने का मिला नेवरर नहीं आया तो मैंने का हो तो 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 नहीं नहीं आएगा क्योंकि अमेरिकल तो उसने का यार अगर मैं भारत पर होता और मेरा फ्रेट में फायर होता तो हंड्रेट परसेंट फायर में नहीं आता हाँ हमको स्वयान उसको बुझाना होता नंतर पुलिसमेंट तो कभी भी नहीं आता और इंशरेंस वादा तो बंद वर्शन तरा था आपका अध्ले महरिया लेकिन नेवरर इमेडियेट आथा तो मैं उसको बोला है अगया आपकी सब लोग आएगा भारत में सिर्फ नेवरर आएगा बाकी कोई नहीं आहिए यो यह लिए के लिए लिए तो बहुत तक्रीव आती है एक अजस्ट होने में क्योंकि हम एक डिफरेंट माइट से जाते हैं वहाँ different mindset है तो adjustment में ही बहुत समय तर्च होता है और financially जब तक आपको permanent job नहीं मिलता हमेशा आपके सिर्पर एक तलवार लखता रहता है कि जहां आप काम कर रहें next morning आपको notice मिलेगा और आपको factory से बाहर जाना पड़ेगा आपका कोई logic को सुनेते नहीं कोई quote में आपका बात होगा नहीं ऐसे conditions में रहना तो ये लोग जब वहाँ रहना शुरू करते हैं बहुत ज़्यादा दिन रहने पर उनको adjustment करते करते हैं तरे का mindset बन जाता है फिर बहुत difficult होता है उस mindset से भारत में पावाताना है कभी कभी वो आने का सोचते हैं कभी जब उनके जो मंकण है ना बेटा या बेटी वो थोड़े बड़े होगे 12 years, 13 years, 14 years, 50 years तब उनको बहुत serious problem होता है problem बता है क्या होता है अगर आपका बेटी है बगड़ होगी दॉर्टर, 12 years old तो अपने boyfriend के साथ चले जाते है तब उनको seriously problem आता है वो cultural problem क्योंकि American society में 12, 13 years के daughters और son है तो आइदर वो girlfriend के साथ रहेगा या boyfriend के साथ ताई तंदे के साथ नहीं रहेगा क्योंकि American society में by law माँ बनने का minimum age 12 years के बाई law इसको मैं बहुत जोर देके बोल रहा हूं आपको by law अमेरिका में कानून है कि कोई भी लड़की कोई भी इस्त्री 12 years के age में अगर माँ बनती है then it is okay 12 years से बनती लड़ा भी कम है तो problem क्योंकि क्योंकि वो इन लीगर है आप जरा सोचो कि किसी एक society में कानून बनाया हुआ है कि 12 years में वो माँ बन सकती है इसका माने boyfriend के साथ रहना ही पड़ेगा अधरवाई के संबब नहीं तो आपको 12 years में माँ बनने का permission law ने दिया है और वो अपने को progressive करते है और भारत में किसी 12 years old daughter का कही marriage हो जाए तो जंदा उठा के जिंदा बाद बुर्दा बाद शुरू कर देते हैं आप तो पिछरे होए हैं क्या मोर रहता है वाट इस नौनसेश वाँ 12 years का daughter tie बनता है इस ओके, progressive है या 12 years का daughter किसी को manage करने के बाद tie बनता है तो वो बोलते है ओ, it is not okay without marriage tie बने, it is okay with marriage tie बने, it is not okay तो हम दो वो चिल्लाना शुरू करते हैं बाद बहुत बिछड़ा देश है, 18th century वाला देश है, 16th century वाला देश है तभी मैं हुँको कहता हूँ, 21st century कितना सुंदर है 12 years में tie बनेका तुम में law बना दिया है और seriously, जो original Americans है न, उनके families में कभी-कभी में गया तो मैंने उसे पूछा कि आपका daughter तो boyfriend के साथ रहता है हाँ, yes, because she is 20 years old और 13 years old तो नहीं पढ़ेगा तो मैं बोला, suppose ना रहे तो मालो कोई एक case ऐसा निकला, अमेरिका में जो daughter tie तंदे के साथी रहना चाहता है boyfriend के साथ नहीं जाना चाहता तो tie तंदे को mental problem है वो tie तंदे कहता है, शायद हमारी daughter में कुछ problem है yes, हाँ और मैंने ऐसे tie तंदे को देखा जिनका daughter 14 years का हो गया, उसका कोई boyfriend नहीं था तो उसका tie को जो बोलता था कि मेरा daughter को कुछ mental problem है आप homeopathy का doctor है, आप कुछ medicine सजेस्ट करो मैं पूछा, क्या बात के लिए हैं कि ये boyfriend ये साथ जाए इसके लिए medicine दे दो और वो tie तंदे पूछ रहा है अभी भारत का tie और अमेरिका का tie ज़रा कल्पना करो और डिफरेंस कैलिक्ट जो नहीं भारत का tie का daughter अगर 12-13 years old है तो वो tie daughter के साथ हमेशना तो जाता है अपने घर का काम छोड़के जाता है उसकी कोई भी serious problem हो सकती है उससे उसको बचाने के लिए इसकूल में admission लेना है शॉपिंग करना है कोई film देखना है नाटक में जाना है music festival में जाना है तो tie तो कम तल सरी साथ में जाएगा लेकिन अमेरिका है tie तन ने तो नहीं boyfriend साथ में जाएगा तो Indian mentality के लोग जो अमेरिका में settled हो गए है उनको ये चीज तो पसंद नहीं आती है तब वो परेशान होते है उनकी आखों के सामने उनके teenage daughter person boy and girl teenage उनकी आखों के सामने जो boyfriend के साथ जाएगे है और 13 years में before marriage वो pregnant होके आती है तब वो लोग अपना सिर्फ इठते हैं फिर सोचते हैं कि हमैं बारत जाना अच्छ आ है वो एकी कड्रीशन में बोलते हैं बारत जाना अच्छ आ है फिर वो उनका termination कराते है pregnancy का termination कराते है फिर उसको दे कर भारत में आते हैं फिर यहाँ से कुई अच्छे लगए को ढोग कर उसके शाद जबर जस्ते शादी करते हैं क्योंकि उटको मालूम है वहाँ शादी करेंगे तो और भी ज़ाद सीरियस पाफ लगों होगी अमेरिकन सुसाइटी में शादी होने का संभावना नहीं है 70% को आप जानते हैं इस अमेरिकन सुसाइटी में 70% लोगों को वो लिविन रिलेशन्शिप में लेते हैं लिविन रिलेशन्शिप में आप जानते हैं शादी नहीं करता हैं बागी सब करता है शादी नहीं करता हैं क्योंकि शादी अर्था रेस्पोंसिबिलिटी शादी अर्था जिन में दानी जब आप दानी रेस्पोंसिबिलिटी व एककुल्स में हैं शादी नहीं हमता हैं. फिर प्राब्लम सिरिएसली कहा स्टार्ट होता है? लिविड रिलेशनशिप में जब मकढ हो जाते हैं बच्चे हो जाते हैं, उनको बड़ा होकर क्या नाम देना, क्या सर्मे कदेना, ये स्विडियस प्राब्लम होता है. तो फिर वो अंतर में क्या करते हैं, कि जो Convent Educational Centers होते हैं, Institutions होते हैं, वहाँ उनको छोगते हैं Convent माने, लावारिस बच्चों के स्कूल लावारिस माने, जिनका ताई तंदे का माहिते लेगे उन बच्चों के स्कूल को यूरोप और अमेरिका में Convent करते हैं Convent COI, DD and Convent Curve होता है, जो बच्चे का स्टूडेन का ताई तंदे नहीं है, वो Convent इस्कूल हम भारत में हैं, वो Convent इस्कूल इंपोर्ट कर दिया है, नित ताई और तंदे हमारा यहां ताई भी है, थंदे भी है, फिर भी Convent इस्कूल है और बड़े गर्व से हमारा हम मक्र को Convent इस्कूल करते हैं, ना भारे इस बच्चो का इस्कूल इस इस प्लाइंट फॉल्ड़ेट इस्कूल इस्कूल प्रॉब्लम जो है न वो इस्कूल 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 इस इस बार टम्परेटर इस्कूल सर्वी इस्कूल इस्कूल इसकूल इस्कूल इस्कूल सितो इस्कूल के इस जास्ती खल्ड इस्कूल इस्कूल इतलि जास्ती गरम नहीं है, 15 तो 52 यह temperature अमेर Democrats with 53 Q always can aboutuesto इस्कूल कलभ आभर्यका मरलेंग सज्ञें, पलस 15 और 52 तो तो बॉडी का जो बायो केमिस्ट्री है वो उसके अनुसार है वह मौर्णिंग बारत में फड़ा ठंदा होता है ठीक है तो अधनिंग में भारत की सभी प्रकूपित है और इवनिंग फिर अगेली धंडा है तो कफ प्रकूपित है तो आपका बोड़ी का जो बैलेंस है और प्रोटल वायो केमिस्ट्री है वो बॉर्णिंग वार्थ, नून पित, इल्दिंग कफ ये आपका रूटीन लाइफ में चलता है आपका बोड़ी में कोई भी हम चेक करें आयो मेर्थ के हिसाब से तो बात करें